जब आ, हमने एक नया प्रोडक्ट ऐड करना है तो उससे पहले हम एग्जिस्टिंग कैटेगरीज या न्यूली एडेड कैटेगरीज, यानी हम नई कैटेगरीज भी ऐड कर सकते हैं, रूट लेवल पे हमने करके देखी और फिर हमने उसकी एक एक सब कैटेगरी भी ऐड की। तो हम एग्जिस्टिंग कैटेगरी यानी फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉनिक्स है, मेंस वियर है, मतलब जैसे भी आप अपने प्रोडक्ट को ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं वो हम उसको कैटेगरी बोलते हैं। अब उस पर्टिकुलर कैटेगरी में आपने अब अब आपने कुछ प्रोडक्ट को ऐड करना है। तो फॉर एग्जांपल जैसे हमने अभी बुक की कैटेगरी ऐड की थी, उसमें हमने एक सब कैटेगरी बनाई थी फिक्शन बुक की, तो हम उसमें भी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। एग्जिस्टिंग कोई कैटेगरी है, for example electronics for example थी या मेंस वियर थी, उसमें भी हम लोग प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। So let us try to add a new product, क्योंकि जब भी आपने अपना स्टोर सेटअप करना है so these will be the basics, यानी आपने जब अपना स्टोर सेटअप करना है तो सबसे पहले आपने प्रोडक्ट को ऐड करना है और प्रोडक्ट को ऐड करने से पहले आपने कैटेगरीज को सही तरीके से ऐड करना है। तो इसलिए मैं कैटेगरीज और प्रोडक्ट पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। Magento शॉप में जब आप लॉगिन होंगे, आप कैटलॉग पे क्लिक करेंगे, कैटलॉग पे जब आप प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे तो you will end up with this sort of screen. तो ये आपके पास एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं। अब यहाँ देखें आपके पास 2047 प्रोडक्ट्स, ये वो प्रोडक्ट्स हैं जो इंस्टॉलेशन के वक्त ही Magento के अंदर उन्होंने ऐड कर दिए हैं ताकि आपको कुछ डेटा नजर आए। तो आप अब यहाँ देखें कि आप जब अपना प्रोडक्ट ऐड करते हैं तो आप उसके अंदर इमेज, नेम, उसकी टाइप एंड सो ऑन, आप बहुत ज़्यादा उसकी कैटेगरीज ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक एस के यू चीज़ है, इसको जिस तरह हम लोग का प्रोडक्ट नंबर होता है ना, ये वो चीज़ है। तो हम एक नया प्रोडक्ट ऐड करते हैं और उसके साथ हम कोई कैटेगरी अटैच करते हैं ताकि आपको एक बारी फ्लो समझ आ जाए, क्योंकि this will be the first thing you will be doing after setting up. तो अब ये लोड हो रहा है। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल अनेबल प्रोडक्ट को आपने येस करना है। रीज़न, अगर आप इसको येस नहीं करेंगे तो फ्रंट एंड पे आपको ये प्रोडक्ट नज़र नहीं आएगा। लेट सपोज प्रोडक्ट का नेम है, लेट सपोज मैं कहता हूँ आईफोन है फॉर एग्जांपल, मैं इसको इलेक्ट्रॉनिक्स की कैटेगरी में फॉर एग्जांपल ऐड करता हूँ। आप यहाँ पे इसको आईफोन डैश एट कर सकते हैं, इसकी प्राइस आप लिख सकते हैं। लेट सपोज मैं इस, क्योंकि हमारा जो यूनिट ऑफ प्राइस है वो पी के आर है, तो लेट सपोज मैं इसको वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड कर देता हूँ।
टैक्सेबल गुड है कि नहीं, आप इसको नन कर दें फॉर एग्जांपल। अब आप ये बता रहे हैं कि आपकी इन्वेंटरी में आईफोन 8 कितने मौजूद हैं, तो ये क्वांटिटी आपके स्टॉक की है। लेट्स सपोज मैं कहता हूँ मेरे पास 12 मौजूद हैं। इन स्टॉक को आपने येस करना है। अगर आप येस नहीं करेंगे तो आपके फ्रंट एंड पे ये प्रोडक्ट नज़र नहीं आएगी। उसके बाद इसका वेट है, लेट्स सपोज वेट कर दें कि लेट्स सपोज 150। उसके बाद अब आप ये देखें, ये कैटेगरीज हैं जो हमने अब हमने सेलेक्ट करनी है। अब यहाँ पे आपके पास सारी वो कैटेगरीज आ रही हैं जो ऑलरेडी ऐड थी। फिक्शन बुक्स वाली भी आ रही है, ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक करें क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है। मैं इसको यहाँ पे डन किया। उसके बाद you can play around with images, आप इसके इमेजेस नए ऐड कर सकते हैं जो यहाँ पे आपको आएंगे नज़र। और ये उसके बाद आप इसको अपसेल कर सकते हैं, आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं एंड सो ऑन। तो हमने सिंपल एक बेसिक एक प्रोडक्ट ऐड किया। उसके बाद हम इसको करते हैं सेव। अब जब ये प्रोडक्ट सेव हो जाएगा और इसकी जो कैटेगरी है वो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की कैटेगरी में ये प्रोडक्ट आपको नज़र आना चाहिए। तो अब ये सेव कर रहा है, तो अब यहाँ पे आपके पास मैसेज आ गया यू सेव द प्रोडक्ट। अब, अब हम ये देखते हैं कि हम कैटलॉग में जाते हैं and we click here again. अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये प्रोडक्ट सक्सेसफुली ऐड हुआ कि नहीं हुआ। अब वो लोड कर रहा है। अब हम Magento शॉप में जाते हैं, यानी फ्रंट एंड जो मुझे और आपको विजिबल है एज अ एंड यूज़र। हम one two seven dot zero dot zero dot one पे जाते हैं और Magento पे क्लिक किया, लेट्स क्लिक हेयर। अब यहाँ पे क्लिक करते हैं क्योंकि हमने इलेक्ट्रॉनिक्स की जो सब कैटेगरी थी उसमें हमने ऐड किया था। अब हम इसको यहाँ पे चेंज करके देखते हैं। अब आप यहाँ देखें कि अब हमारे पास ये वाली, ये आईफोन का यहाँ पे हमारे पास एक नया प्रोडक्ट ऐड हो गया आईफोन, और उसकी जो अमाउंट रखी थी हमने वो यहाँ पे ऐड हो रही है। तो दिस प्रूफ कि हमने जो यहाँ से प्रोडक्ट ऐड किया है वो हमें यहाँ फ्रंट एंड में सक्सेसफुली नज़र आना चाहिए। तो ये हमारा जो मैं आपको ये वाला पैनल दिखा रहा हूँ, ये हमारा मेन पैनल है। मेन पैनल से मुराद ये हमारा क्लाइंट साइड पैनल है, यानी मैं अभी लॉगिन नहीं हुआ, लेकिन जिस तरह फॉर एग्जांपल अमेज़न डॉट कॉम पे हम कोई सर्च कर सकते हैं जाके, तो अब जैसे ही मैं जिस रिलेटेड कैटेगरी में अपने प्रोडक्ट ऐड करता जाऊंगा उस कैटेगरी में मुझे यहाँ पे ये प्रोडक्ट डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। So that's one way of verifying the products. So this is a way to add the product with existing categories, और आप नई कैटेगरी भी ऐड कर सकते हैं रन टाइम के ऊपर। तो this is all about adding a new product into the Magento shop.